इंदौर प्रशासनिक कार्यालय में संचालित पार्किंग ठेके को कलेक्टर मनीषा सिंह ने निरस्त कर दिया है। पार्किंग का संचालन करने वाली कलेक्टोरेट मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी के कार्यालय को भी सील कर दिया गया है। कलेक्टर ने सोसाइटी की जांच के निर्देश दिए हैं। जांच के बाद पार्किंग संचालन के लिए फिर से ठेका नीलामी की प्रक्रिया की जाएगी। देखिए खास रिपोर्ट।
इंदौर कलेक्टर कार्यालय में कलेक्टोरेट मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव सोसाइटी के माध्यम से पार्किंग का ठेका दिया जाता है। ठेके में वाहनों की पार्किंग की दरें तय की गई, लेकिन ठेकेदार द्वारा दो पहिया वाहनों से दस रुपए और चार पहिया वाहनों से बीस रुपए वसूले जा रहे थे। कलेक्टर मनीषा सिंह को जब इस बात की जानकारी लगी तो उन्होंने निर्धारित दरों के मुताबिक पार्किंग शुल्क वसूलने के निर्देश दिए थे। कलेक्टर के निर्देश के बाद भी जब ठेकेदार ने पार्किंग शुल्क कम नहीं किया तो कलेक्टर ने तुरंत प्रभाव से ठेका निरस्त कर दिया। दरअसल 25 लाख रुपए में एक वर्ष के लिए ठेका लिया गया था। 25 लाख में से 75 प्रतिशत राशि कलेक्टर कार्यालय में जमा की जानी थी, लेकिन वर्ष 2013 से सोसाइटी ने यह राशि कलेक्टर कार्यालय में जमा नहीं की। अपर कलेक्टर पवन जैन के अनुसार सोसाइटी कार्यालय को सील कर दिया गया। कलेक्टर ने सोसाइटी की जांच के निर्देश दिए। अनियमितताएं पाए जाने पर सोसाइटी के पदाधिकारियों के खिलाफ वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, कलेक्टर सर ने कल निर्देश दिए थे कि जो कलेक्टर परिसर में पार्किंग की व्यवस्था चल रही है वो एक कर्मचारी कल्याण समिति बनी हुई थी, जिसको कलेक्ट्रेट से एक एग्रीमेंट के तहत आउटसोर्स किया गया था और ये तय था कि जो भी पार्किंग की अमाउंट आएगा उसका पचहत्तर परसेंट राशि कलेक्टर कार्यालय में जाएगी और पच्चीस परसेंट कर्मचारियों के वेलफेयर के लिए राशि जाएगी। और ये एग्रीमेंट पुराना था, लगभग पंद्रह से बीस साल पुराना एग्रीमेंट था, उसके तहत व्यवस्थाएं चल रही थी। लेकिन कल जब कलेक्टर सर ने देखा और पाया कि जो पार्किंग संचालित करने वाली आउटसोर्स एजेंसी है वो बीस रुपये फोर व्हीलर से और दस रुपये टू व्हीलर से ले रहे हैं, तो उस पर लेकर के साहब ने निर्देश दिए कि ये अमाउंट कुछ ज़्यादा है, कलेक्टर कार्यालय में गरीब और आमजन आते हैं, इतना अमाउंट नहीं लगना चाहिए, फोर व्हीलर से दस रुपये और टू व्हीलर से पाँच रुपये लिए जाने चाहिए। उसके निर्देश भी हम लोगों ने संबंधित जो वेंडर था उसको दिए। आ, उसके द्वारा फिर उन निर्देशों का पालन नहीं किया गया। आज सुबह भी समझाइश दी गई। उसके क्रम में इनका जो एग्रीमेंट था उसको भी निरस्त करने की कार्रवाई की जा रही है। तत्काल प्रभाव से जो ठेका संचालित कर रहे थे पार्किंग का, उनको भी यहाँ से बाहर किया गया है। और अब आगामी कार्रवाई के लिए जो संस्था से एग्रीमेंट है, कर्मचारी गृह निर्माण कर्मचारी संस्था जो हमारी कल्याण समिति है, उससे जो एग्रीमेंट है उसकी भी जांच कर रहे हैं। वर्ष 2013 से उनके द्वारा राशि नहीं देना भी संज्ञान में आया है, उसकी विस्तृत जांच की जा रही है। जो भी राशि कर्मचारी संस्था को देनी थी अगर नहीं जमा कराएंगे तो नोटिस के माध्यम से उनको अंतिम समय पर समय दिया जाएगा और उसके बाद फिर हम लोग क्रिमिनल प्रोसीडिंग पे जाएंगे।
देखिए, उसकी पूरी जांच होगी, स्वयंभू अध्यक्ष भी होंगे, जो नियम विरुद्ध कार्रवाई होगी वो पूर्णता की जाएगी। और कलेक्टर सर के स्पष्ट निर्देश हैं कि इस तरह की अनुशासनहीनता, लापरवाही और साथ में यदि कोई गबन और घोटाले पाए जाएंगे तो हम लोग सख्त कार्रवाई करेंगे इसमें। अभी तात्कालिक प्रभाव से पार्किंग का व्यवस्था निःशुल्क की गई है और उसके बाद जब ये सारी कार्रवाइयाँ हो जाएंगी तो नए सिरे से परीक्षण करने के, क्योंकि पार्किंग को मैनेज करना, प्रॉपर गाड़ियाँ लगें, ये भी आवश्यक है, इसलिए फिर उसके बाद आगामी कार्रवाई की जाएगी।
जांच पूरी होने के बाद कलेक्टर परिसर में पार्किंग संचालन के लिए ठेका नीलामी की कार्रवाई पुनः की जाएगी। Bureau report, MP news.